रामनगरी के इतिहास का सबसे बड़ा दिन जल्द ही आने वाला है, जब रामलला अपने भव्य और दिव्य मंदिर के गर्भगृह में विराजमान होंगे और राम भक्तों का करीब साढ़े पाँच सौ वर्षों का इंतजार मूर्त रूप लेगा। बता दें कि श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र की ओर से ram mandir के गर्भगृह में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तारीख फाइनल हो गई है। ram mandir के गर्भगृह में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तारीख बाईस जनवरी दो हजार चौबीस तय की गई है। तो वहीं इस कार्यक्रम को सबसे बड़े स्तर पर और भी दिव्य और भव्य बनाने के लिए तमाम तरह की तैयारियां पूर्ण हो रही हैं और मंदिर का निर्माण कार्य बिल्कुल युद्ध स्तर पर चल रहा है, जिसको लेकर जहां हजारों लाखों भक्त और श्रद्धालु खुश हैं और उत्साहित हैं, तो वहीं ये खबर सुनकर उनकी ये खुशी दोगुनी होने वाली है। दरअसल राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह को और भी भक्तिमय और शानदार बनाने के लिए इसमें देश के तमाम दिग्गज कलाकारों का जमावड़ा लगेगा। तो वहीं इस बार के Indian Idol winner thirteen Ayodhya के ही rishi singh भी अपनी आवाज का जलवा बिखेरते नजर आएंगे। जी हाँ, वही rishi singh जिन्होंने अपनी सादगी और अपने सुरों से लाखों करोड़ों को अपना दीवाना बनाया, यहाँ तक कि कई बॉलीवुड सेलेब्स भी उनकी आवाज के कायल हुए। वही अयोध्या के rishi singh इस बार अपने भक्तिमय अंदाज में कार्यक्रम में परफॉर्मेंस देते नजर आएंगे। सुनिए गायक rishi singh ने इस बारे में क्या कुछ जानकारियां साझा की।
अयोध्या में पले बड़े रहने के बाद, इतने बड़े मंच पे अपने अयोध्या को रिप्रेजेंट करने के बाद अगर यहाँ मौका ना मिले तो ऐसा अधूरा सा लगता है। तो यहाँ पे रहकर आ, आ, मेरी इच्छा वैसे पहले से थी, क्योंकि ram mandir आ, का जब से निर्माण कंप्लीट हो जाता उसके बाद यह मौका मिलना मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। तो इस पर मिला है तो एक गाना ज़रूर उस पर बनाएंगे और इसको कंप्लीट करेंगे और प्रेजेंट करेंगे हमारे अयोध्या में। अभी रिसेंटली एक भजन मैंने गाया था जिसमें एक नहीं भजन नहीं है, उसको भजन नहीं कहते बेसिकली, वो एक दिवाली के एक अभी हमारी दिवाली ख़त्म हुई है तो उसी दिवाली पे एक गाना जिसमें राम भगवान जब चौदह साल के वनवास के बाद घर आते हैं तो उनके लिए एक गाना गाया था जिसके बोल कुछ इस तरीके से थे। वन उपवन सब जग जन जीवन आपार हरसायो रे, स्वागत में अब मंगल गीत सारी नगरी गायो रे, रघुवंशी के संग दिवाली आयो रे, दिवाली आयो रे।
बता दें कि बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस में होने वाले भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव के शुभ अवसर पर Indian Idol winner Rishi Singh को श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की तरफ से आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने का आमंत्रण पत्र भी मिला है। तो वहीं अयोध्या में पहुंचने के बाद सर्किट हाउस में निर्माण समिति के अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्र के पुत्र एम एल सी साकेत मिश्रा और विधायक वेद प्रकाश गुप्ता ने rishi singh को अंगवस्त्र पहनाकर उनका सम्मान किया।
गौरतलब है कि बाईस जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सहित देश के जाने माने लोगों के सामने वो अयोध्या में विजेता बनने के बाद अपना पहला प्रोग्राम आयोजित करेंगे। अयोध्या से India Public Khabar के लिए संवाददाता विशाल श्रीवास्तव की रिपोर्ट। अयोध्या के राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा से जुड़ी ये लेटेस्ट अपडेट आपको कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स के जरिए अपनी राय जरूर दें और देश प्रदेश और दुनिया की तमाम खबरों से लगातार रहने के लिए अपडेट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल India Public Khabar और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।